नमस्कार, आपका जिला आपकी खबर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ पुनीता सिंह। उज्बेकिस्तान के प्रतिनिधिमंडल ने haryana शिक्षा विभाग का दौरा किया। haryana के शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि उज्बेकिस्तान haryana की शिक्षा नीति का फैन हो गया है। प्रदेश में छात्रों को टैब वितरण प्रणाली को भी उज्बेकिस्तान ने काफी सराहा है और इसके साथ ही उज्बेकिस्तान ने अपने छात्रों को haryana में पढ़ाने का भी आग्रह किया है। साथ ही हमें उज्बेकिस्तान आने के लिए न्योता भी दिया है।
जो सुपर कहीं से भी जानकारी जिस प्रकार से भी मिली होगी, यूट्यूब से, समाचार से या कहीं से भी जानकारी जिस प्रकार से मिली कि haryana में पाँच लाख बच्चों को टैब दिए गए और वो सभी सुविधाओं से लैस हैं और टू जी बी डाटा भी उनको फ्री दिया गया। तो उस सारे की जानकारी लेने के बाद वो काफ़ी प्रभावित थे और वो आज सुबह हमारे शिक्षा सदन में आए थे, हमारे अधिकारियों से बातचीत की और अन्य लोगों से बातचीत की उन्होंने, और उसके बाद लास्ट में मुझे मिलने के लिए आए थे। उन्होंने काफ़ी तारीफ की। उन्होंने कहा कि कोरोना काल में जहां पूरी दुनिया थम गई उस टाइम haryana ने एक अच्छा काम किया, वैसे भारत ने भी अच्छा काम किया। और उन्होंने इस प्रकार का एजुकेशन के मामले में हमारे से सहयोग की भी मांग की कि आप हमें इसमें सहयोग करें। और उन्होंने अपने पांच स्टूडेंट की बात की कि हम आपकी यूनिवर्सिटी में अपने पांच स्टूडेंट का एडमिशन कराना चाहते हैं या उनको शिक्षा ग्रहण करने के लिए भेजना चाहते हैं। हमने उसके लिए भी हाँ की और हमने उनसे कहा कि अपने हाई कमीशन से आप लिख दें जिस प्रकार की आपकी सुविधा है और जितने भी लोगों की जरूरत है आपको, तो हम यहाँ से बातचीत करके कुछ ऐसे एक्सपर्ट लोग जो हैं वो आपके पास भेजेंगे। आने वाले टाइम में हमने जो सुपर टू हंड्रेड था पहले।
अगली खबर रतिया से है। रतिया के प्राइमरी स्कूल की बिल्डिंग पिछले कई दिनों से खस्ताहाल स्थिति में है। स्कूल से पानी लीकेज होने के कारण बिल्डिंग में करंट आ रहा है, जिस वजह से नौनिहाल के साथ हादसे होने का भय लगा रहता है। लेकिन अब करंट वाली खस्ता बिल्डिंग से बच्चों को छुटकारा मिल जाएगा। दरअसल खुद उपायुक्त स्कूल का निरीक्षण करने पहुंचे और संबंधित विभाग के अधिकारियों को दिशा निर्देश दिए और तुरंत प्रभाव से ठीक करने का आदेश दिया। उपायुक्त ने कहा कि स्कूल को दुरुस्त करने के लिए बजट दिया जाएगा, जिससे स्कूल की छत पक्की होगी, पानी लीकेज बंद होगा और करंट भी नहीं आएगा।
साथ साथ में कुछ इश्यूज हैं कि स्कूल की बिल्डिंग में कुछ मेरे नोटिस में आया कि पानी लीकेज होता है जिससे करंट भी आता है, तो उसका तुरंत प्रभाव से मैं कार्रवाई कराऊंगा। कुछ फंड्स देंगे ताकि छत पक्की हो जाए और किसी तरह का लीकेज ना हो पानी का और करंट।
और इधर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने हांसी में लिंग जांच गिरोह का पर्दाफाश किया है। विभाग ने हांसी के धत्तरवाल अस्पताल पर छापा मारकर अस्पताल की अल्ट्रासाउंड मशीन और अन्य रिकॉर्ड जब्त कर लिए हैं। साथ ही डॉक्टर, स्टाफ नर्स और दो महिला दलालों को पकड़ा गया है। गिरोह के खिलाफ कार्रवाई के लिए स्वास्थ्य विभाग की टीम ने पुलिस को शिकायत दी थी। पुलिस ने एफ I R दर्ज करके स्टाफ नर्स और दोनों महिला दलालों को हिरासत में ले लिया है। बताया जा रहा है कि दलाल इस काम के लिए चालीस से सत्तर हजार रुपए तक लेती थी।
हमारे को कुछ दिनों से इन्फॉर्मेशन थी, हाँ, हमारे विभाग को कुछ दिनों से इन्फॉर्मेशन थी कि आपके हांसी के अंदर एक हॉस्पिटल है, निजी हॉस्पिटल, वो कई टाउट्स के एक सर्कल के थ्रू काम करते हैं और उसमें मल्टीपल टाउट्स इन्वॉल्व हैं। तो बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने उन टाउट्स के अंदर एक हमारा बंदा डाला और उसके थ्रू हमने अपना एक डेकोई तैयार करके वो भेजा। तो पीछे तेईस तारीख को हम लोग पहले आए थे।
सोहना में मिलावटी मिठाई को लेकर मुख्यमंत्री उड़न दस्ता की टीम ने फूड एंड सप्लाई विभाग के साथ मिलकर संयुक्त रूप से वार्ड नंबर चौदह में एक मिठाई बनाने वाले गोदाम पर छापेमारी की। इस छापेमारी के दौरान ग्यारह घरेलू सिलेंडरों को जब्त करते हुए खोआ, मैदा और रिफाइंड मीठी मट्ठी और घेवर के सैंपल भी लिए गए, जिनको जांच के लिए लैब में भेजा गया है और रिपोर्ट आने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
फ्लाइंग के पास कंप्लेंट थी भाई गलत ढंग से है ना खोया वगैरह और वो मिला कर ना घेवर वगैरह जो बनाते हैं, नकली खोआ है और नकली चीज़ें यूज़ कर रहे हैं। ये हमारी ज्वाइंट रेड है सी एम फ्लाइंग के साथ और इसमें फूड सप्लाई वाले भी है। फूड सप्लाई के जो सिलेंडर थे भारत कंपनी के थे, ग्यारह सिलेंडर है मेरे ख्याल, ग्यारह है ना जी, ग्यारह सिलेंडर है ना, वो यहाँ से बरामद किए हैं और मैंने यहाँ से पांच सैंपल लिए हैं। एक खोए का लिया है जिसमें शुगर मिली हुई थी, एक मैदे का लिया है जिसे घेवर बना रहे हैं, और एक रिफाइंड का लिया है जो यूज़ कर रहे हैं, और एक बनी हुई घेवर का लिया है, और एक जो मट्ठी है मीठी जो त्योहारों के सीजन में चलती है। पांच सैंपल लिए हैं, नोटिस इनको दे दिया है, लाइसेंस इनके पास है नहीं जी। देखो आज के time F S S I का लाइसेंस होना मैंडेटरी है, वो इनके पास है नहीं, उसका नोटिस दिया है, उस पर कार्रवाई होगी।
अगली खबर रोहतक की बताएं, जहां गांव सुनारिया कला में बर्तन बेचने आई दो महिलाओं ने गांव की आठ महिलाओं को सम्मोहित करके उनसे सोने चांदी के आभूषण ठग लिए। जब महिलाओं को ठगी का शिकार होने का अंदाजा हुआ तो परिवार वालों को जानकारी दी गई और शिकायत लेकर पुलिस के पास पहुंची। पुलिस ने मामला दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। वहीं पीड़ित महिला भारती ने बताया कि आरोपी दोनों महिलाएं लगातार छह दिनों तक गांव में बर्तन बेचने के लिए आई। इस दौरान वो पुराने बर्तनों को लेकर उनके स्थान पर नए बर्तन दे रही थी और इसी के चलते उन्होंने पुराने गहने लेकर उनकी कंपनी का मरका लगाने गहने की बात कही और लाखों के आभूषण लेकर फरार हो गई। वहीं पीड़ितों द्वारा अपने स्तर पर भी आरोपी महिलाओं की तलाश के लिए प्रयास किए जा रहे हैं।
बर्तन बेचने वाली जो दो लेडीज आती थी और उन्होंने बर्तनों के बदले बर्तन देने के बहाने ये आई और मेरे साथ हमारे घर में आके बेरानी के कुछ सुंघाया हमको और हमारे बाले, ओम, मंगलसूत्र, गुट्ठी, पजेब, चुटकी ये सब ये लेके चले गए वे। और हम वे सौदी नहीं हुई जी के कुछ ही सा कुछ कर दिया हमें, होश नहीं रहा हमको।
सरकार योजनाएं बनाकर जहां लोगों का जीवन यापन सरल करने की कोशिश कर रही है और योजनाओं के माध्यम से प्रधानमंत्री मुद्रा लोन देकर युवाओं को अपना रोजगार करने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, वहीं साइबर ठगी करने वाले भी पीछे नहीं हैं। ऐसा ही एक मामला सामने आया है कैथल से, जिसमें शिकायतकर्ता दीपक कुमार ने अपनी शिकायत साइबर सेल में दर्ज करवाई थी। दरअसल उसके साथ मुद्रा लोन के नाम पर ठगी हुई है। बता दें कि सभी साइबर ठग हिसार से इस रैकेट को ऑपरेट करते थे। वहीं साइबर सेल ने आरोपियों को हिसार के सोलह सेक्टर से गिरफ्तार कर लिया है। haryana में हुक्का बार पर पूरी तरह से प्रतिबंध है, लेकिन बार मालिक इन नियमों को मानने के लिए तैयार नहीं है। ताजा मामला यमुनानगर से सामने आया है। दरअसल एक वीडियो सामने आया है जहां पर नियमों के खिलाफ युवाओं को हुक्का पिलाया जा रहा है। बता दें, एंटी नारकोटिक्स सेल की टीम ने मौके पर पहुंचकर हुक्का में इस्तेमाल सामग्री के सैंपल लेकर आगे जांच के लिए भेज दिए हैं। साथ ही आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है।
हुक्के से जब वहाँ हुक्के जो पिलाते हैं वो हमारे को जो जानकारी मिली है, युवाओं को जो हुक्का पिलाते हैं, तो उसकी शिकायत पर हम गए थे वहाँ। हमारे को वो तम्बाकू वगैरह जो होता है हुक्के में डलता है वो भी मिला और हुक्के भी मिले हैं। वो हमने कब्जा पुलिस में ले लिए हैं और परीक्षण के लिए हमने जैसे ही नतीजा आता है, रिजल्ट आता है, उसके उसके मालिक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी जिसका होटल है।
रोहतक नगर निगम और नगर पालिका के सफाई कर्मचारियों ने अपनी मांगों को लेकर धरना दिया। कर्मचारियों का आरोप है कि सरकार वादा खिलाफी कर रही है और उसी के विरोध में प्रदेश स्तरीय विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। सफाई कर्मियों ने ये प्रदर्शन रोहतक नगर निगम से लेकर शहर की सड़कों तक किया।
कार्यक्रम है। इसमें नगर पालिका कर्मचारी संघ haryana द्वारा सरकार से कई बार बार मांगों के बारे में बातचीत हो चुकी है। हमारे मंत्री जी कमल गुप्ता जी ने सभी बातों पर सहमति भी जता दी है और मुख्यमंत्री से सभी मांगे जल्दी से जल्द पूरा करवाने का आश्वासन भी दिया था, परंतु आज लगातार आंदोलन चल रहा है, परंतु आज तक हमारी किसी भी मांग के बारे में कोई भी पत्र जारी नहीं किया और ना ही कोई हमारी मांग पूरी गई है। इसके विरोध स्वरूप नगर पालिका कर्मचारी संघ haryana ने आंदोलन की रूपरेखा तैयार की थी, जिसमें आज रोहतक का नंबर है अट्ठाईस तारीख। इसमें आज नगर पालिका कलाना और नगर पालिका महम और नगर निगम रोहतक के सभी कर्मचारी इकट्ठा होकर डी सी कार्यालय में धरना प्रदर्शन करेंगे।
इधर भिवानी में आज नगर परिषद कर्मचारियों ने अपनी विभिन्न मांगों को लेकर शहर में झाड़ू प्रदर्शन किया। इस दौरान उनके द्वारा सरकार विरोधी नारे भी लगाए गए। उनके द्वारा कमेटी से स्थानीय घंटाघर तक प्रदर्शन किया गया। उन्होंने कहा कि मांगे न माने जाने पर आगामी बीस अगस्त को रोहतक में रैली की जाएगी और उस दौरान और उस दौरान बड़े आंदोलन की घोषणा की जाएगी। haryana के सोनीपत के राय स्थित मोतीलाल नेहरू स्पोर्ट्स स्कूल से दो बच्चों के गायब होने की खबर सामने आई है। पिछले काफी दिनों से राय स्पोर्ट्स स्कूल अपनी अव्यवस्थाओं के चलते चर्चा में रहा है और एक बार फिर राय स्पोर्ट्स स्कूल में लापरवाही की वजह से नौवीं कक्षा के दो छात्र संदिग्ध हालात में गायब हो गए हैं। स्कूल में लगे सी सी टी वी फुटेज से पता चला है कि बुधवार दोपहर बारह बजे के करीब दोनों बच्चे हॉस्टल से बाहर निकले, जिसके बाद दोनों वापस नहीं लौटे। बताया जा रहा है कि लापता बच्चों में haryana के जिंद का अंकित और दूसरा छात्र राजस्थान के अलवर के करौली का रेहान है। इनके लापता होने के बारे में बुधवार शाम को पता चला। इसके बाद इनकी तलाश की गई। साथ ही स्कूल में लगे सी सी टी वी भी खंगाले गए। बाद में इनके परिजनों और पुलिस को भी सूचना दी गई। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और बच्चे की तलाश की जा रही है।
थी कि नौवीं कक्षा के दो बच्चे राइस स्पोर्ट्स स्कूल से मिसिंग हो गए हैं, जिस संबंध में हमने तुरंत कार्रवाई करते हुए एफ I R दर्ज कर दी थी और तीन टीमें अलग अलग उसमें बनाई हुई हैं जो इनको बड़ी तत्परता से ढूंढने के प्रयास में लगे हैं और जल्द ही इन बच्चों को तलाश कर लिया।
इधर फरीदाबाद में क्राइम का एक ताजा मामला सामने आया है, जहां बेल पर बाहर आए युवक ने युवती के साथ दुष्कर्म के कारनामे को अंजाम दिया है। बताया जा रहा है कि आरोपी ने उसका अश्लील वीडियो भी बनाया है और बार बार ब्लैकमेल भी किया है। मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
सोनीपत के गांव खेवड़ा की रहने वाली डिस्कस थ्रोअर सीमा पुनिया अंतिल भी इस बार कॉमनवेल्थ गेम्स में अपना दमखम दिखाएंगी। बता दें कि सीमा पुनिया का ये पांचवा कॉमनवेल्थ गेम है। इससे पहले दो हज़ार छह, दो हज़ार चौदह और दो हज़ार अठारह के कॉमनवेल्थ गेम्स में रजत पदक जीत चुकी हैं और दो हज़ार दस दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स में कांस्य पदक जीत चुकी हैं। एशियन गेम्स में भी सीमा पुनिया दो हज़ार चौदह में स्वर्ण और दो हज़ार अठारह में कांस्य पदक जीता था। सीमा के परिवार को सीमा से पूरी उम्मीद है कि वो गोल्ड मेडल लेकर जरूर आएगी।
और मैं नहीं, सारा देश ही ये मान रहा है कि अब की दफ़ा सीमा गोल्ड मेडल लाए और haryana का नाम रोशन करे।
बेटी मेरी इंग्लैंड में खेलने जा रही है और भगवान की दया से, सबकी मेहरबानी, सबकी दुआ से मेरी बेटी का अब की बार बहुत गोल्ड रुक रहा और सारे मेडल ले आई है।
देश का प्रतिनिधित्व करने वाले खिलाड़ियों को अगर असुविधाओं का सामना करना पड़े तो ये खबर जरूर आपको हैरान कर सकती है। सोनीपत की खिलाड़ी निशा वारसी के साथ भी कुछ ऐसा ही है। हॉकी में देश को मेडल दिलाने के लिए प्रयास करने वाली महिला हॉकी टीम की अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी दिशा वारसी की गली में मूलभूत सुविधाओं की कमी के चलते उनका परिवार और पड़ोस के लोग खासे परेशान हैं।
फिर बोल पड़ियो जिसका जी करे ना तुम बोलियो।
नहीं, कोई जरूरत नहीं है, कोई बात नहीं।
अंबाला में बरसात के मौसम को देखते हुए डाक विभाग ने राखियों के लिए वाटरप्रूफ लिफाफे तैयार करवाए हैं, जिससे बहनें अपने भाइयों को रक्षाबंधन के मौके पर राखियां सुरक्षित भेज सके। वहीं डाक विभाग ने पिछले साल अठारह हजार लिफाफे तैयार करवाए थे, लेकिन इस बार डिमांड को देखते हुए पच्चीस हजार वाटरप्रूफ लिफाफे तैयार करवाए गए हैं, जिसको लेकर सीनियर पोस्ट मास्टर ने बताया कि अलग अलग रंगों के खूबसूरत लिफाफे तैयार करवाए गए हैं, जिन्हें दस रुपए में बेचा जा रहा है और इनकी काफी डिमांड आ रही है।
लिफाफे जो हैं हमारे राखी बेस पर ही होते हैं, उन पे रा, राखी का चित्र बना हुआ होता है और कलर्स होते हैं डिफरेंट में, पिंक, ब्लू और येलो।
तो सर किस अ, किस तरह की डिमांड है उनकी और कि, अ, कि,
डिमांड्स बहुत हैं इस समय तो भाई बहन का एक ये पवित्र रिश्ते को मानते हुए तो डिमांड है, पब्लिक इसकी काफ़ी डिमांड कर रही है हमें।
सर क्या कुछ कॉस्टिंग है और
ये पर लिफाफा दस रुपये का है, उसके ऊपर जो भी वेट के हिसाब से बाकी एक्स्ट्रा लगेगा वो अलग से है।
जी।
अगली खबर गोहाना की बताएं। गोहाना में बुटाना गांव के नहर में एक महिला का शव मिला है, जिसे देख आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई है। वहीं शव की सूचना पुलिस को दे दी गई है। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया है। वहीं पुलिस ने मौके पर एफ एस आई टीम को भी बुलाया और महिला की फोटो लेकर आसपास के गांव में दिखाया गया, लेकिन महिला की कोई पहचान नहीं हो पाई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
ली थी कि बुटाना डिस्ट्रीब्यूटरी नहर गांव गंगाना में एक नाम पता नामालूम औरत की डेड बॉडी आई हुई है, जो हमने डेड बॉडी का निकाला, फेशियल टीम से उसका मुआयना किया है, पोस्टमार्टम के लिए लाए हुए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाद पोस्टमार्टम जो कॉज ऑफ डेथ होगा उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी।
तो क्या लगता है कितने दिन पुरानी है?
ये कई दिन पुरानी डेड बॉडी है, डिकम्पोज डेड बॉडी है।
बवानी खेड़ा क्षेत्र के धनाना जताई गांव में लिंक ड्रेन ओवरफ्लो होने से किसानों की करीबन आठ सौ एकड़ फसलें जलमग्न बनी हुई है। किसानों को खुद प्रयास करके ट्रैक्टरों की सहायता से जल निकासी करनी पड़ रही है। किसानों ने प्रशासन से बार बार बन रही इस समस्या के स्थायी समाधान की मांग की है।
जी हमारे पास कोई समाधान नहीं है। ये चार बिट्टी लग रही है और कोई समाधान नहीं हो रहा। और पानी है परली साइड में चार सौ किले में पानी है, जमींदार अपना आप उतार रहा है। उरली साइड है हमारा, कम से कम ये ड्रेन है, इसका भी कोई समाधान नहीं हो रहा। हम ड्रेन ने डांट रहे, अपना खेता में हम अपना प्रबंध हम आप कर रहे हैं।
गवर्नमेंट या प्रशासन से रिक्वेस्ट है कि यहाँ पर परमानेंट दो दो बीटी लगाई जाए ताकि यह आधार किले का पानी जो है ना दोनों तरफ का निकल के ड्रेन में पड़ जाए या मैदान में पड़ जाए। यह हमारा कहना है प्रशासन से।
झज्जर में सफाई व्यवस्था दुरुस्त न होने से दुकानदारों में परेशानी बनी हुई है। आपको बता दें कि हालिया चुनाव में सफाई व्यवस्था को लेकर जोर शोर से मुद्दा उठा था, लेकिन बावजूद यहां पर निकासी व्यवस्था नहीं होने से लोग काफी परेशान नजर आ रहे हैं और पानी लोगों की दुकानों और घरों में आकर जमा हो रहा है। जमा पानी के चलते यहां पर बीमारियों का खतरा भी बना हुआ है।
समस्या जी पानी की है, ये निकासी नहीं हो रही यहाँ की नालियों की। ये देखो क्या हाल है इधर शहर का सारा, ये यहाँ का नहीं है पूरे चौक का। तो बारिश आने के बाद तो यहाँ पूरा फैल जाता पानी पानी हो जाता है यहाँ। ग्राहक कहाँ से आएंगे, उल्टे चले जाएंगे ग्राहक आएंगे तो साधन खड़ी करने जगह नहीं है।
बाबू जी बहुत बुरा हाल कर रखा है यहाँ, कई बार कंप्लेंट भी कर दी, मतलब कोई आश्वासन आश्वासन है, कोई कार्रवाई नहीं कर रही ये एक हफ्ता हो गया जी।
कितने दिन पहले?
कई बार वहाँ नगर पालिका में भी दिया है, पी डब्ल्यू डी में भी दिया है, मतलब कोई सुनवाई नहीं है जी। अब कस्टमर क्या आएगा बताओ, दुकान के अंदर बुरा हाल कर रखा है।
गोहाना में खनन विभाग की टीम ने गांव भैंसवाल कला में अवैध बालू रेत की माइनिंग करते हुए चार हाईवा ट्रक को पकड़ने में सफलता हासिल की है। साथ ही चार लोगों को गिरफ्तार भी किया है। सोनीपत की खनन विभाग टीम को सूचना मिली थी कि गांव भैंसवाल कला के खेतों में बालू रेत की माइनिंग अवैध तरीके से की जा रही है। सूचना मिलने के बाद माइनिंग विभाग की टीम भैंसवाल कला के खेतों में हो रही बालू रेत की खुदाई वाले स्थान पर पहुंची। माइनिंग अधिकारी ने जब बालू रेत की खुदाई कर रहे गाड़ी चालकों से संबंधित कागजात मांगे तो वो कोई भी परमिशन नहीं दिखा सके। उसके बाद वहां मौजूद चार हाईवा ट्रक को कब्जे में लिया गया। पकड़े गए एक ट्रक चालक ने बताया कि वो दो महीने से रेत की खुदाई करने का काम कर रहे थे। फिलहाल पुलिस ने अधिकारियों के बयान पर मामला दर्ज कर मामले की जांच शुरू कर दी है।
पूरा मामला यह था कि वहाँ पर मौके पर गए हैं, मौका चेक करा, मौका चेक करने के दौरान उन पर जो भी एक जो कानूनी प्रक्रिया होती है जो खनन करने के लिए, तो उनके पास ऐसा कोई भी पर्याप्त डॉक्यूमेंट नहीं मिला जिससे कि हम उनको ये मान लेते कि इलीगल काम कर रहे हैं।
जी। हुँ। जी।
हमारे हिसाब से वो इलीगल काम हो रहा था, इलीगल माइनिंग हो रही थी।
हुँ। जी।
तो वहाँ पे मौका देखकर और उनको उनसे डॉक्यूमेंट मांगे गए, कागजात मांगे गए, सारी चीज़ें मांगने के बाद कुल निचोड़ ये निकला कि वो सारी की सारी जो खुदाई कर रहे थे अवैध कर रहे थे।
पंचकुला के सेक्टर नौ में दिन दहाड़े लूटपाट की घटना सामने आई है। दरअसल दो युवक कार में सवार होकर पनवाड़ी की दुकान से सिगरेट लेने पहुंचे और जब दुकानदार सिगरेट देने गया उसी समय युवकों ने पच्चीस हजार रुपए की सिगरेट लूट कर फरार हो गए। बता दें कि इसकी सूचना पीड़ित ने पुलिस को दी, जिसके बाद पुलिस ने सी सी टी वी देख आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। और फरीदाबाद में एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला। दरअसल बल्लभगढ़ के सेक्टर बासठ में मोटरसाइकिल पर सवार होकर एक दंपति घर जा रहे थे, तभी सामने से तेज रफ्तार आ रही स्कॉर्पियो चालक ने टक्कर मारकर मौके से फरार हो गया। बता दें कि टक्कर इतना जबरदस्त था कि मौके पर ही पत्नी की मौत हो गई, तो वहीं दो दिन बाद इलाज के दौरान पति की भी मौत हो गई। आपको बता दें कि पुलिस मामला दर्ज कर चुकी है और फिलहाल तलाश कर रही है और तो वहीं पीड़ित परिवार आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग कर रहा है।
ये पति पत्नी थे, ये अपने यहाँ शहर से गांव सुनफेड़ की तरफ जा रहे थे। पति इसमें छत्रपाल था और पत्नी रजनी थी। ये अपनी मोटरसाइकिल पे जा रहे थे तो मलेरना रोड पे एक स्कॉर्पियो गाड़ी है, उसके साथ उसका उनका एक्सीडेंट हो गया है, जिसमें दोनों एक्सपायर हो गए हैं। बॉडी उनके परिवार वालों को पोस्टमार्टम करवा कर हवाले कर। इसमें एक्सीडेंट की जो धाराएं हैं वही लगी हैं और गिरफ्तारी के लिए उसके मालिक को नोटिस दे दिया गया है, जल्दी उसको गिरफ्तार कर।
अगली खबर रतिया की बताएं, जहां पर सी बी एस ई स्कूल के छात्रों के अभिभावक लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। दरअसल स्कूल के बोर्ड को सी बी एस ई से जोड़ने पर अभिभावक खफा हैं। उनका कहना है कि शिक्षा के नाम पर व्यवसायीकरण किया जा रहा है और हम शिक्षा का व्यापारीकरण नहीं होने देंगे। साथ ही अभिभावक ने स्कूल बोर्ड को सी बी एस ई बोर्ड से तुरंत हटाकर भिवानी बोर्ड से जोड़ने की मांग कर रहे हैं। उनका ये भी कहना है कि यदि उनकी मांग पूरी नहीं होती है तो वो बड़ा आंदोलन करेंगे।
ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭਾ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚਿਰਾਗ ਯੋਜਨਾ ਲਾਗੂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਔਰ ਸੀਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਦੇ ਅੰਡਰ ਜੋ ਸਕੂਲ ਕੀਤੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੀਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਤੋਂ ਦੁਬਾਰਾ ਐਚਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਹੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਣ।
ਸਾਨੂੰ ਸੀਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਐਚਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲੇ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨੌਜਵਾਨ ਸਭਾ ਇਹਨੂੰ ਐਚਬੀਐਸਈ ਬੋਰਡ ਦੇ ਅਧੀਨ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਜੋ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਰਦੀ ਰਹੂਗੀ।
रतिया वार्ड चौदह में स्कूल खोलने की मांग हुई पूरी। बता दें आपको, दरअसल सात और आठ सालों से रतिया वार्ड चौदह में स्कूल खोलने की मांग हो रही थी, जिसको लेकर वहां के लोग कई बार बड़े अधिकारियों के चक्कर भी काट चुके थे, लेकिन समाधान नहीं हो पा रहा था। बता दें कि लोगों ने मुख्यमंत्री से बात करने की चेतावनी दी, जिसके बाद प्रशासन इसे गंभीरता से लेते हुए वार्ड वासियों की मांग को पूरा किया। इस खुशी में वहां के लोगों ने लड्डू बांटकर अपनी संघर्ष की जीत की खुशी जाहिर की।
वार्ड नंबर चौदह काफ़ी समय से प्रयास किया जा रहा था कि यहाँ स्कूल की बहुत बड़ी एक ज़रूरत थी, पुरानी चलती आ रही थी। और हमने ये कहा कि मुख्यमंत्री जी आ रहे हैं हमारे रतिया के अंदर, तो हम प्रोटेस्ट के रूप में मुख्यमंत्री के सामने अपनी जो है वहाँ मतलब मुख्यमंत्री से और जो हमारे विधायक हैं उनको ये एहसास कराने के लिए।
गुहाना में बुटाना गांव के नहर में एक महिला का शव मिला, जिसे देख आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई। वहीं शव की सूचना पुलिस को दी गई। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दिया। वहीं पुलिस ने मौके पर एफ एस आई टीम को भी बुलाया और महिला की फोटो लेकर आसपास के गांव में दिखाया गया, लेकिन महिला की कोई पहचान नहीं हो पाई। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है।
मिली थी कि बुटाना डिस्ट्रीब्यूटरी नहर गांव गंगाना में एक नाम पता नामालूम की डेड बॉडी आई हुई है, जो हमने डेड बॉडी का निकाला, फैसल टीम से उसका मुआयना किया है, पोस्टमार्टम के लिए लाए हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
बाद पोस्टमार्टम जो कॉज ऑफ डेथ होगा उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी।
तो क्या लगता है कितने दिन पुरानी है?
ये कई दिन पुरानी डेड बॉडी है, डिकम्पोज डेड बॉडी है।
आपका जिला आपकी खबर में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए haryana news.